मेगान जाधाव इन्होंने सूरी पूत्र कार्ण सिरियल में अभी मन्यू का किरदार निभाया था और ये अभी 31 वर्ष के हो चुके हैं पंखुडी अवस्ती इन्होंने सुरी पूत्र कार्ण सिरियल में द्रोपती का किरदार निभाया था और ये अभी 32 वर्ष के हो चुके हैं एलिस कोसिक जीने उत्रा का किरदार निभाया था और दोस्तों ये अभी 26 वर्ष के हो चुके हैं मौली गांगुली मौली गांगुली जी ने राधा का किरदार निभाया था और ये अभी 40 वर्ष के हो चुके हैं मलहर पांडिया मलहर पांडिया जी ने बलराम का किरदार निभाया था और ये अभी 41 वर्ष के हो चुके हैं रिचा मुखर जी इन्होंने सूरी पूत्र कार्ण सिरियल में लक्षमना का किरदार निभाया था और ये अभी 26 वर्ष के हो चुके हैं सूभी अहुजा ने भानुमती का किरदार निभाया था और दोस्तों ये अभी 34 वर्ष के हो चुके हैं नावेद असलम जी ने भीस्म का किरदार निभाया था और ये अभी 52 वर्ष के हो चुके हैं पायल रोहतगी जी ने सिखंडी का किरदार निभाया था और ये अभी 38 वर्ष के हो चुके हैं इस्मरिती सिन्ना वात्र इन्होंने सूरी पूत्र कर्न सिरियल में गंधारी का किरदार निभाया था और ये अभी 33 वर्ष के हो चुके हैं निमाई बाली जी ने दुरुनाचारे का किरदार निभाया था और दोस्तों ये अभी 53 वर्ष के हो चुके हैं राज प्रेमी जी ने दुरुपद का किरदार निभाया था और ये अभी 43 वर्ष के हो चुके हैं सालीन भन्नोड जी ने दुरुवधन का किरदार निभाया था और ये अभी 49 वर्ष के हो चुके हैं सुरेंद्रपाल इन्होंने सूरी पूत्रकर्न सिरियल में परसु राम का किरदार निभाया था और ये अभी 69 वर्ष के हो चुके हैं विशेस बनसल जी ने बालकर्न का किरदार निभाया था और ये अभी 18 वर्ष के हो चुके हैं पिरिया बथिजा जी ने कुंती का किरदार निभाया था और ये अभी 37 वर्ष के हो चुके हैं बनीत कपूर जी ने नकूल का किरदार निभाया था और दोस्तों ये अभी 33 वर्ष के हो चुके हैं केतन करंडे जी ने भीम का किरदार निभाया था और ये अभी 45 वर्ष के हो चुके हैं नवी भंगु इन्होंने सुरिपूत्रकर्न सिरियल में अरजून का किरदार निभाया था और इनके आयू के बारी में जैदा जनकारी नहीं है गोतम रोडे जी ने कर्ण का किरदार निभाया था और ये अभी 45 वर्ष के हो चुके हैं सोरव पांडे जी ने भगवान किरिश्न का किरदार निभाया था और ये अभी 35 वर्ष के हो चुके हैं तो दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना धन्यवाद